तो वेलकम गाइस गाइस यार free fire में एक ऐसा सेटिंग जिसको कितना भी ठीक करो आपका मन नहीं भरता। जी हाँ गाइस, मैं बात कर रहा हूँ Sensitivity setting का, जिसको कितना भी सेट कर लो, कितना भी अच्छा सेट कर लो, लेकिन आपका मन नहीं भरता है। जी हाँ गाइस, हम लोग इसलिए ऐसा करते हैं क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि अच्छा से अच्छा हेडशॉट लगना शुरू हो जाए, मतलब कि पहले जितना लग रहा है हेडशॉट उससे कहीं ज्यादा हेडशॉट लगने लगे। तो गाइस यार इस वीडियो में मैं आप लोग को एक ऐसा सेटिंग के बारे में बताऊंगा जिसको करने के बाद आपका हेडशॉट पानी की तरह लगने लगेगा। जी हाँ गाइस, Sensitivity setting को आपको कितना में रखना चाहिए ताकि आपका Auto Headshot लगना शुरू हो जाए, मतलब जब भी आप किसी भी एनिमी को आसान ड्रैग करोगे तो भी आपका हेडशॉट ही चिपकेगा।
हाँ विषय भाई आप फेंक रहे हो।
अरे छोटू, आप विश्वास करो या ना करो, एक बार ट्राई करके देखने में क्या जाता है। जी हाँ गाइस, आप लोग को विश्वास नहीं हो रहा होगा, लेकिन गाइस एक बार ट्राई करने में कुछ नहीं बिगड़ता। आप एक बार ट्राई करके देखो, अगर आपका काम कर गया तो भाई आप लोग जरूर से वीडियो लाइक करके ही जाना। तो ओके गाइस, मैंने बहुत ज्यादा बोल दिया है, अब हम लोग चलते हैं Sensitivity setting की तरफ। बट उससे पहले इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर से करना, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर से करना। तो आ गए हैं हम लोग Sensitivity setting में। हम लोग बात करते हैं नीचे से ऊपर की तरफ। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे फ्री लुक सेटिंग को। आप इसको अपने अनुसार रख लेना, मैं इस सेटिंग को रखता हूँ 50 पर। अब नेक्स्ट सेटिंग है स्नाइपर स्कोप। अगर आप स्नाइपर यूज करते हो तो इस सेटिंग को मैं जितना बोल रहा हूँ उतना पर ही सेट करना, और फिर देखना आपका स्नाइपर पानी की तरह चलेगा। अगर आपका डिवाइस का रैम छह जीबी से नीचे है तो इस सेटिंग को आपको 65 पर सेट करना है, और वहीं पर आपका डिवाइस का रैम छह जीबी से ऊपर का है और आपका प्रोसेसर भी अच्छा है तो आपको 50 पर सेट करना है। तो ओके गाइस, नेक्स्ट सेटिंग का बात करें तो टू एक्स स्कोप और फोर एक्स स्कोप। इस सेटिंग को गौर से देखना, क्योंकि जब भी स्कोप ऑन करके किसी भी एनिमी को मारोगे तो हेडशॉट ही चिपकेगा, इसलिए तो फोर एक्स स्कोप को आपको सेट करना है सिक्सटी पर, और टू एक्स स्कोप को भी आप सेट कर देना सिक्सटी पर। चाहे आपका लो एंड डिवाइस हो चाहे हाई एंड डिवाइस हो, कोई मायने नहीं रखता। तो ओके गाइस, अब जो मैं बता रहा हूँ मोस्ट इंपोर्टेंट हेडशॉट के लिए इंपॉर्टेंट है रेड डॉट Sensitivity setting. इस सेटिंग को 89 पर सेट करना, इससे कम भी नहीं इससे ज्यादा भी नहीं। मैंने जितना पर सेट किया है एक्यूरेट इतना पर ही सेट करना, क्योंकि हेडशॉट इसी से चिपकता है। अब नेक्स्ट सेटिंग है जनरल Sensitivity setting. अगर आपका हाई एंड डिवाइस है तो आपको 83 पर ही सेट करना है, वहीं पर आपका लो एंड डिवाइस है तो आपको इसको 100 नहीं करना है, आपको 99 पर सेट करना है। अभी मैंने जितना सेटिंग को बताया है एक्यूरेट एक्यूरेट ऐसे ही सेट कर लेना, आपका हेडशॉट आसानी से लगने लगेगा। एक बार आप ट्राई जरूर से कर लेना, ट्राई करने में पैसे नहीं लगते। तो ओके गाइस, आप लोग को सारा कुछ समझ में आ गया है। मैं मिलता हूँ ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।